हेलो दोस्तों, आप में से बहुत से लोगों ने कभी ना कभी चूल्हे पर बना हुआ खाना खाया ही होगा। तो आज हम बनाने जा रहे हैं आलू पकौड़ा कढ़ी। तो यहाँ मैंने लिया है एक बड़ा बर्तन जिसमें डाला है मैंने एक चौथाई कप बेसन। अब इसमें डालेंगे दो बड़े कप छाछ। आप यहाँ पर एक कप दही का भी यूज़ कर सकते हैं। अब इसमें डालेंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। इसमें मैंने अभी नमक का यूज़ नहीं किया है, नमक मैं इसमें बाद में डालूँगी। अब इसमें ऐड करेंगे तीन कप पानी और इसे एक बार फिर से अच्छे से मिक्स करके हम इसे साइड में रख देंगे और चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की ओर। यहाँ मैंने लिया है चार बड़े चम्मच बेसन। इसमें डाला है मैंने एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच मिर्ची पाउडर और नमक स्वाद अनुसार। और इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करके इसका एक गाढ़ा सा पेस्ट बना लेंगे, क्योंकि ये बैटर हम पकौड़ियों के लिए बना रहे हैं और वो भी आलू की पकौड़ी। और आप देख सकते हैं कि ये बिल्कुल परफेक्ट है, हमें इतना ही गाढ़ा पेस्ट चाहिए। अब हम इसमें डालेंगे एक बड़ा आलू कटा हुआ। मैंने इसे थोड़ा मोटा-मोटा काटा है। आलू डालने के बाद ये पेस्ट थोड़ा पतला हो जाता है क्योंकि बेसन में नमक डला हुआ है और आलू अपना पानी छोड़ देते हैं, इसलिए पेस्ट को थोड़ा हमें गाढ़ा ही रखना है। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और इसमें डालेंगे हरा धनिया और इसे एक बार फिर से अच्छे से मिक्स करेंगे। और अब चलते हैं इनकी पकौड़ियाँ बनाने के लिए। मैंने तेल पहले से ही गर्म होने के लिए रख दिया था। तेल गर्म हो चुका है और इनकी अब छोटी-छोटी पकौड़ियाँ हम बना लेते हैं। चम्मच में एक या दो आलू ही लेंगे हम, ज़्यादा आलू लेंगे तो वो अंदर से कच्चा रह जाएगा, इसलिए हमें छोटी-छोटी पकौड़ियाँ इनकी बनानी है। मैं ये पकौड़ियाँ हमेशा ज़्यादा क्वांटिटी में बनाती हूँ क्योंकि मेरे बेटे को ये बहुत पसंद है। सारी पकौड़ियाँ हम ऐसे ही बना लेंगे। और अब चलते हैं हम नेक्स्ट प्रोसेस की ओर। यहाँ मैंने लिया है एक बड़ा बर्तन। अब डालेंगे दो चम्मच तेल। तेल अच्छे से गर्म हो गया है, इसमें डालेंगे जीरा, दो लौंगें, थोड़ा सा मस्टर्ड सीड्स, एक लाल मिर्ची और दो से चार चुटकी हींग। अब हम इसमें डालेंगे कढ़ी का बैटर और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। इसे हमें ढककर नहीं पकाना है। कढ़ी में जब तक बॉयल नहीं आ जाता तब तक हम इसे ऐसे कंटिन्यू चलाएंगे। कढ़ी में अब बॉयल आने लगा है, आप देख सकते हैं। अब इसे दस से पंद्रह मिनट तक हम पकने देंगे और इसे बीच-बीच में इस तरह से हम चलाते भी रहेंगे। कढ़ी जितनी देर तक पकती है उतना ही टेस्ट अच्छा आता है। कढ़ी को काफ़ी देर हो गई है पकते हुए। Devansh Vedansh both are my son.
बड़ा बेटा वेट कर रहा है कि जल्दी से कड़ी बने और मैं कड़ी चावल खाऊं। और अब इसमें डालेंगे हम नमक अपने स्वाद अनुसार और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। कड़ी को पकते हुए लगभग 10 मिनट हो चुके हैं। मैं इसे अभी थोड़ा सा और पकाऊंगी। कड़ी से काफ़ी अच्छी खुशबू आ रही है। दोस्तों, चूल्हे पे बना हुआ खाना बहुत ही स्वादिष्ट बनता है और ये जल्दी भी बन जाता है। हम कभी-कभी इस तरह सिगड़ी पर खाना बना लेते हैं। मुझे और मेरी फैमिली को चूल्हे पर बना हुआ खाना बहुत पसंद है। अब इसमें डालेंगे हम आलू की पकौड़ियों को और इन्हें डालने के बाद एक दो मिनट के लिए और मैं इसे पकाऊंगी। एक दो मिनट बाद कढ़ी की थिकनेस बिल्कुल सही है। अब इसे करते हैं प्लेट आउट, वो भी तड़के के साथ में। आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।